हेलो दोस्तों, मैं उमा शंकर, आपको अपना YouTube channel tricky by US GUPTA में स्वागत है। दोस्तों, आज मैं बहुत बड़ा अपडेट लेकर आया हूं दोस्तों, इसीलिए आप इस वीडियो पर बने रहिएगा और हो सके तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब तथा शेयर करना नहीं भूलेंगे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, आज का क्या है अपडेट उसके बारे में हम लोग विस्तार से जानते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन में देख रहे हैं, झारखंड एकेडमिक काउंसिल रांची के द्वारा एक नोटिस निकाला गया है दोस्तों, जिसमें बताया गया है मेडिकल इंजीनियरिंग एवं सिलेट की प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी के लिए स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग झारखंड सरकार द्वारा संचालित आकांक्षा केंद्र में नामांकन हेतु आयोजित होने वाली प्रवेश परीक्षा तथा मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति परीक्षा 2022 से संबंधित महत्वपूर्ण सूचना है। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, आप लोग का आठ क्लास के होने वाला मेधा मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति परीक्षा का फॉर्म भरने का लास्ट डेट तीस पाँच दो हज़ार बाईस था, लेकिन उसको बढ़ाकर आगे आपको बढ़ा दिया गया है। साथ ही आपको आकांक्षा केंद्र में नामांकन के लिए भी इसमें भी परीक्षा के फॉर्म का भी डेट बढ़ा दिया गया है। तो दोस्तों, इस तरह से यहाँ पर विज्ञापन निकला है, अर्थात सूचना निकला है, तो इसीलिए आप इसको देख लीजिए। और हाँ, जो कैंडिडेट मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति परीक्षा का फॉर्म फिलअप नहीं किए हैं वे जल्द से जल्द कर ले, क्योंकि अब लास्ट डेट है, इसके बाद कब अपडेट नहीं बढ़ने वाला है। इसीलिए आप जितना हो सके इस फॉर्म को भरें। इस फॉर्म को भरने पर आपको पास होने होने पर आप लोग को अड़तालीस हज़ार का स्कॉलरशिप के रूप में दिया जाएगा। प्रत्येक साल एक बारह बारह हज़ार रुपया दिया जाएगा, चार साल आप लोग को दिया जाएगा और प्रति माह आप लाख आप लोग को एक हज़ार की धनराशि दिया जाएगा। तो चलिए दोस्तों, क्या है अपडेट उसको बारे में हम लोग विस्तार से पढ़ते हैं। देखिए, विज्ञप्ति संख्या चौंतीस दो हज़ार बाईस, विज्ञप्ति संख्या सोलह बाईस एवं तीस दो हज़ार बाईस द्वारा आकांक्षा केंद्र में नामांकन हेतु आयोजित होने वाली प्रवेश परीक्षा 2022 तथा विज्ञप्ति संख्या तेरह दो हज़ार बाईस, तेईस दो हज़ार बाईस, चौबीस दो हज़ार बाईस एवं इकतीस दो हज़ार बाईस द्वारा मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति परीक्षा 2022 से संबंधित परीक्षा आवेदन प्रपत्र ऑनलाइन आमंत्रित किया गया था। इन परीक्षाओं के लिए सभी संबंधित जिला के लिए एक लक्ष्य का निर्धारण किया गया था, जिसकी प्राप्ति नहीं हो सकी। यु-, युक्त स्थिति में सम्यक विचारोपरांत परीक्षा आवेदन प्रपत्र जमा करने की तिथि निम्न रूप से विस्तारित करने का निर्णय लिया। अर्थात जैसा कि आप जानते हैं, बहुत से कैंडिडेट लो, ले, लोग मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति का फॉर्म फिलअप नहीं कर सके थे, इसीलिए उन्होंने इस फॉर्म के डेट को बढ़ा दिया, बढ़ाने का निर्णय लिया है। तो चलिए देखते हैं इसके बाद, जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, आकांक्षा केंद्र में नामांकन हेतु प्रवेश परीक्षा 2022 आवेदन परीक्षा आवेदन प्रपत्र ऑनलाइन जमा करने की अंतिम तिथि, अर्थात आप लोग को यहाँ पर ये देखिए, आप लोग को चार दो चार छः दो हज़ार बाईस तक कर दिया गया है, जबकि मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति परीक्षा 2022 जिसका अंतिम डेट तीस पाँच दो हज़ार बाईस था, लेकिन उसको भी थोड़ा बढ़ाकर परीक्षा आवेदन प्रपत्र ऑनलाइन के जमा करने की अंतिम तिथि चार छः दो हज़ार बाईस तक कर दिया गया है। अर्थात आप लोग को तीस तक लास्ट डेट था, लेकिन उसको बढ़ाकर पाँच दिन और बढ़ा दिया गया है। अर्थात आप लोग को चार छः दो हज़ार बाईस तक आप इसको फॉर्म भर सकते हैं। इसके बाद आगे बताया है, जिला जिला शिक्षा पदाधिकारी द्वारा परीक्षा आवेदन प्रपत्र अनुशोधन करने की अंतिम तिथि सात छः दो हज़ार बाईस तक है। अर्थात आप लोग को परीक्षा का फॉर्म चार छः दो हज़ार बाईस तक भरा जाएगा और आपके प्रिंसिपल अर्थात हेडमास्टर की ओर से आप लोग का फॉर्म को फिलअप जिला शिक्षा पदाधिकारी में अंतिम डेट उसका सात छः दो हज़ार बाईस तक कर दिया गया है। इसके बाद आगे देखिए क्या लिखा हुआ है, सभी संबंधित संबंध संबंधितों से अनुरोध है कि उपयुक्त निर्धारित तिथि अंतिम रूप से अर्थात अंतिम रूप से तक परीक्षा आवेदन पत्र भरना सुनिश्चित किया जाए। इसके बाद तिथि विस्तारित नहीं की जा सकती है। तो दोस्तों, आप लोग का जो फॉर्म नहीं फिलअप किए हैं 8 क्लास का, वे जल्द से जल्द मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति परीक्षा 2022 का फॉर्म भर दे, क्योंकि उसका लास्ट डेट बढ़ाकर छः सॉरी पाँच छः दो हज़ार बाईस तक कर दिया गया है। इसके बाद कोई संशोधित नहीं किया जाएगा, यह आपका अंतिम डेट है। इसके बाद आगे इसका डेट नहीं बढ़ाया जाएगा। जितना कैंडिडेट लोग इस फॉर्म को भरे होंगे उतना ही का एग्जाम आप लोग को जुलाई में ले लिया जाएगा। इसीलिए जितना हो सके इसको फॉर्म को भरिए और अपने आसपास जो कैंडिडेट पढ़ रहे होंगे 8th class में, उन्हें भी बताना नहीं भूलेंगे दोस्तों, क्योंकि बहुत से विद्यार्थी ऐसा है जो इस फॉर्म के बारे में उनको जानकारी नहीं है। साथ ही कोई शिक्षक के द्वारा भी इनको जानकारी पूरी तरह से नहीं दिया, नहीं दिया जा रहा है। पिछले के आंकड़ा को देखते हुए यह मालूम होता है कि आप लोग को लगभग इकहत्तर हज़ार फॉर्म में अभी बीस हज़ार फॉर्म ही लोग भर सके हैं। इसीलिए आप इस जितना हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करें और 8th class में पढ़ने वाले विद्यार्थियों को इसके बारे में विशेष जानकारी प्राप्त करें। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।